आपको एक बहुत अच्छी खबर देना चाहता हूं, पूरा देश आजादी के 75 वर्ष मना रहा है, हर भारतवासी देश भक्ती में डूबा है, चार अगस्त को, चार अगस्त को दिल्ली में हजारों हजारों बच्चे कठे होंगे, और बनाएंगे दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा, जी, चार अगस्त को दिल्ली में हजारों बच्चे कठे होके बनाएंगे दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा, और उस दिन संकल्प लेंगे कि अब भारत रुकेगा नहीं अब भारत थमेगा नहीं अब हम 130 करोड़ भारतवासी मिलके भारत को दुनिया का नंबर वन देश पनाएंगे देश को आजाद हुए 75 साल हो गए इन 75 सालों में कई देश हम से आगे निकल गए हम पीछे क्यों रह गए हम किसी से कम तो नहीं है भागवान ने हमें सब कुछ दिया है नदियां पहाड खनिजपदात जड़ी बूटियां फसलें समुद्र सब कुछ दिया भागवान ने भा अगले 75 साल भी देश पीछे रह जाएगा अब देश के 130 करोड़ लोगों को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी आईए आजादी के 75 वे वर्ष में हम प्रण लें कि हम भारत के 130 करोड़ लोग एक साथ मिलकर एक जुट होकर भारत को दुनिया का सर्वश्रेश और सबसे शक् पारी राष्ट्र बनाएंगे कुछ लोग पूछते हैं कैन इंडिया लीड़ वर्ल्ड वाइ नॉट आपको क्या लगता है क्यों नहीं भारत विश्व का नंबर वन देश बन सकता पर इसके लिए आपको काम करना पड़ेगा भारत के 130 करोड़ लोगों को साथ आना होगा व्यापारी, किसान, उद्योपती, मजदूर, नौकरी पेशा, डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, सबको सबको साथ आना होगा। 75 साल पहले जब सारा देश इकठा हुआ था तो हमने अंग्रेजों को भगा दिया था। अब हम सब एक बार फिर इकठेओ के भारत को दुनिया का सर्वशेष्ठ राष्टर बनाएंगे। जय हैं।